Amer Fort को राजा मान सिंह ने 1600 ईस्वी में बनवाया था। तो हम लोग निकल गए थे जल महल से बस लेकर Amer Fort की तरफ। रास्ते में बहुत सारे घने जंगल भी दिखते हैं। पगड़ी लगा के हम लोग सीधे चढ़ने लगते हैं और फिर धीरे धीरे हमारी हिम्मत टाइट होने लगती है और तभी हमें आमिर की आमेर का किला जो है वो बहुत पास से देखने मिलता है। किले में घुसने से पहले हमें ये बहुत सुंदर सुंदर कलाकृतियाँ दिखती हैं। अंदर घुसने पर पता चलता है कि हमें और भी चढ़ाई करनी है। तभी हमें एक इंस्टा रीलर भी दिख जाती है। उसके बाद हम सूरज पोल पार करके पहुंच जाते हैं पहले कोर्टयार्ड में, जिसका नाम था जलेब चौक। यह गेट ईस्ट की तरफ होने के कारण इसका नाम सूरज पोल है। यहाँ उस समय जीत होने पर सैनिकों की परेड हुआ करती थी और झरोखों से रानियाँ बैठ के उस परेड को देखा करती थी। फौज बख्शी के गार्डिंग में यहाँ महाराजों महाराजा के सैनिकों की ट्रेनिंग भी होती थी। यहाँ पर घोड़ों को बांध के रखा जाता था और यहीं हमें आजकल टिकट भी देखने को मिलता है। कुछ सीढ़ी चढ़ने के बाद हम पहुंच जाते हैं पहले मंजिल पे, जहां हमें मिलता है दीवाने आम, जिसको हम बोल सकते हैं पब्लिक ऑडियंस हॉल, और वहीं पे है गणेश पोल। तो दीवाने आम में राजा जनता की शिकायतों को सुना करते थे और हर मुद्दे की सुनवाई किया करते थे। इस तरफ खाना पकाने के और रखने के काम हुआ करता था। और उधर ही गणेश पोल भी है, जहां से राजा और राजघरानों की मेन महल में प्रवेश मिलता है। और ये 27 कचहरी है, यहाँ 27 पिलर बने हुए हैं। यह उस टाइम का ऑफिस था जहाँ पर पिलर पे अंक गणना करने वाले रहते थे और जनता भी आकर इनसे अपने व्यापार के बारे में बात किया करते थे। यहाँ से मोटा लेक में स्थित केसर की क्यारियाँ दिख, दिखाई पड़ती हैं। यहाँ उस समय केसर की खेती हुआ करती थी। मोटा लेक उस समय महल के लिए पानी का भी एक अच्छा स्रोत हुआ करता था। इस गार्डन में फूल स्टार शेप में उगते हैं। जोधाबाई यहाँ बहुत समय बिताया करती थी। अब हम चलते हैं राजा के स्नान कक्ष में। यहाँ उस ज़माने में पानी गर्म करने की एक अलग ही टेक्निक थी। यहाँ पर कॉपर वायर हुआ करती थी, जिससे उस समय पानी गर्म किया जाता था और किनारे में पानी निकलने के लिए नली जैसा भी बनाया हुआ रहता था। गर्म और ठंडा पानी मिक्स होके बाथ टब में भेजा जाता था। राजा अपनी रानी के साथ बाथ टब में नहाया करते थे और जो दासियां होती थी वो उनका दरवाजे पर पहरा देते रहती थी। ये है जेनानी देरोही। राजा मान सिंह की बारह रानियां थी, इसलिए उन्होंने रानी के लिए बारह अलग-अलग कमरे बनवा रखे थे। रानी से मिलने के लिए राजा के कमरे से सीधी सीढ़ियाँ हुआ करती थी जो बारहों कमरे में जा सकती थी।
इसके मदद से राजा कभी भी किसी के रानी, किसी भी रानी के कमरे में जा सकते थे, बाकी दूसरे रानियों को बिना पता चले हुए। बीच में राजा यहाँ अपनी रानियों का शिकायत सुना करते थे और सारी समस्याओं को दूर किया करते थे। ऊपर में ट्रांसजेंडर वुमेन पहरा दिया करती थी, क्योंकि रानियों के दरबार के आसपास किसी भी मर्द को भटकना अलाउड नहीं था। यहाँ आप नाश्ता भी कर सकते हैं अगर भूख लगी हो तो। अब हम आते हैं Amer Fort के सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट पे, शीश महल। तो शीश महल राजा ने अपनी रानियों के लिए बनवाया था, क्योंकि रानियों को तारे देखते हुए सोने का मन करता था, तो रानी खुले में नहीं सो सकती थी, इसलिए शीश महल को बनवाया गया था। और शीश महल में जैसे ही कैंडल को जला दिया जाता था, उससे जो, जो हमारे शीशे के टुकड़े थे उससे पूरा ऐसा लगता था कि तारे जो है वो टिमटिमा रहे हैं। और इस शीश महल का एक और ख़ास बात है कि राजा ठंड के मौसम में यहाँ पर सोया करते थे। इस महल में शीशे होने की वजह से रूम को गर्म रखना आसान हुआ करता था। और ये जो शीशे मंगवाए गए थे वो बेल्जियम से मंगवाए गए थे। यहाँ सामने जय मंदिर है और बीच में बहुत खूबसूरत गार्डन है। यह गार्डन हेक्सागोनल डिजाइन का है। Amer Fort से एक टनल जाती है जो कि सीधे जयगढ़ फोर्ट निकलती है। अगर आप यहाँ से डेढ़ किलोमीटर की ट्रैकिंग करते हैं तो सीधा इस टनल के थ्रू आप पहुँच जाएंगे जयगढ़ फोर्ट। ये उस समय राजा और राजघराने के लोगों को बचाने के लिए बनवाया गया था कि अगर कभी Amer Fort पे अटैक होता है तो वो जयगढ़ फोर्ट पे वहाँ से बच के निकल सकते हैं।